गुड मॉर्निंग इंडिया, सादर प्रणाम सभी दोस्तों को। सर्वप्रथम खूब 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 बहुत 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 many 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 congratulation कि राजस्थान में भर्तियों का एक उत्सव चल रहा है, राजस्थान में भर्तियों का एक मेला चल रहा है। आरपीएससी की खूब सारी भर्तियाँ, राजस्थान अधीनस्थ बोर्ड की खूब सारी भर्तियाँ, पहली बार इतनी भर्तियाँ आई है कि शायद राजस्थान के इतिहास में इतनी भर्तियाँ आई है। और इधर केंद्र गवर्नमेंट ने भी, केंद्र सरकार ने अपनी रोकी हुई वैकेंसियों की बाहर लगा दी और इस प्रकार बीस हजार सीजीएल एसएससी की भर्ती है। तो ये एक भर्तियों का मेला चल रहा है। तो इस प्रकार सीईटी जो राजस्थान अधीनस्थ बोर्ड ने अपना सिलेबस और अपना पूरा पैटर्न नोटिफिकेशन सहित जारी कर दिया। तो इस प्रकार ये भर्तियों का मेला चल रहा है। तो उन अभ्यर्थियों के लिए जो इस मेले के अंदर कुछ पा लेना चाहते हैं, कुछ हासिल कर लेना चाहते हैं और अपनी बेरोजगारी को मिटा करके एक उत्साह और उमंग के रास्ते पर चलना चाहते हैं, आइए हम उसी रास्ते को सुगम करने के लिए और तीव्र करने के लिए मैं आपके साथ में कंधे से कंधे मिला करके आपकी मेहनत में साथ दूँगा। हमारा जो चैनल है उसे सब्सक्राइब करना है, उसे शेयर करना है और बेल आइकन को दबाना है ताकि मेरा मटेरियल आपके पास में सर्वप्रथम पहुँचे। बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र है, उसमें हम आज बनास की सहायक नदियों के बारे में पढ़ेंगे। देखो बनास के खूब सारे उपनाम हैं। वन की आशा, क्योंकि हमारा राजसमंद, उदयपुर, अजमेर, टोंक, जहाँ ये बहती है वहाँ सर्वाधिक वन है, इसलिए उसे कहते हैं वन की आशा। वर्णासा, वशिष्ठी और बनास, इस प्रकार बनास को कहा जाता है। बनास हमारा जो राजस्थान के मैप के अंदर जो राजसमंद जिला है ना, राजसमंद जिला एक तिलक की भांति है। तिलक लगाते हैं ना माथे के, ललाट के, वैसे तिलक की भांति है। और तिलक की भांति ऊपर भीम, आमेट, जो देवगढ़, ऐसे इनकी तहसीलें और उपखंड है। तो इसी प्रकार जो बनास है, बनास है वो कुंभलगढ़ के दक्षिण पश्चिम में, दक्षिणी मान लो, खमनोर की पहाड़ियों से निकलती है। और कुंभलगढ़ के खमनोर की पहाड़ियों से निकल करके ये राजसमंद के खमनोर की पहाड़ियों से निकल करके आगे बढ़ती है। ये खमनोर वही है जब अकबर ने मांडलगढ़ से अपनी सेना भेजी मानसिंह के नेतृत्व में, तब अबुल फजल उनके साथ था और बंदायूनी जिसने राजपूतों के खून से अपनी दाढ़ी रंगी थी, तो बंदायूनी को राजस्थान के बारे में पता नहीं था। अबुल फजल अपने नागौर में पैदा हुए थे और उस, वो राजस्थान से अच्छी तरह वाकिफ थे, तो उन्हें पता था कि हमारी महाराणा प्रताप से भेंट है वो खमनौर में होगी। इसलिए अबुल फजल ने अकबरनामा में हल्दी घाटी का युद्ध खमनौर का युद्ध बताया है। और बंदायूनी को पता नहीं था, उसको भीड़ में किसी ने कहा कि हम गोगुंदा जा रहे हैं, और जब युद्ध शुरू हो गया गोगुंदा से पहले, तब बंदायूनी लिखता है कि ये गोगुंदा का युद्ध है, जबकि वो खमनौर हल्दी घाटी का युद्ध था। वहां से खमनौर से निकल करके बनास नदी आगे बढ़ती है, ये राजस्थान के छह जिलों में बहती है, लेकिन एक नाला गोगुंदा के पास से और आता है जो उदयपुर से होकर के आता है, इसलिए कभी कभी इसे सात जिलों में शामिल कर ली जाती है। तो ये खमनौर राजसमंद से निकल करके राजसमंद, फिर ये भीलवाड़ा, फिर ये चित्तौड़गढ़, फिर ये अजमेर, फिर टोंक और सवाई माधोपुर के रामेश्वर घाट। रामेश्वर घाट है वो सवाई माधोपुर के खंडार तहसील में पड़ता है, जहां परशुराम जी की तपोस्थली है। इस प्रकार ये खंडार के रामेश्वर घाट में चंबल नदी में मिल जाती है और चंबल नदी आगे यमुना में मिल जाती है, यमुना गंगा में मिल जाती है और गंगा बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र का भाग बनती है। तो चंबल, सीप और रामेश्वर यहाँ ये त्रिवेणी संगम बनाती है। इस प्रकार जब ये खमनौर की पहाड़ियों से निकलती है और राजसमंद जिले में बहती है, राजसमंद जिले में बहते हुए ये चित्तौड़गढ़ जिले में आती है। इस चित्तौड़गढ़ जिले से होते हुए ये भीलवाड़ा, अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर यानी छह जिलों में बहती है, लेकिन एक नाला वो उदयपुर से आता है। जो बनास है, बनास नदी के किनारे जो नगर स्थित है, पहला बनास नदी के किनारे जहां चंद्रभागा नदी आकर के मिलती है, और चंद्रभागा नदी है वो राजसमंद से आकर के मिलती है चित्तौड़ में, वहां पहला नगर स्थित है मातृकुंडिया, और मातृकुंडिया को राजस्थान का हरिद्वार कहते हैं। मोतीलाल तेजावत ने अपना आंदोलन यहीं प्रारंभ किया था। तो इस प्रकार मातृकुंडिया राजस्थान का हरिद्वार, जहां चंद्रभागा नदी आकर के मिलती है, वहां मातृकुंडिया स्थित है। थोड़ी आगे बढ़ती है तो राजसमंद में नाथद्वारा स्थित है। नाथद्वारा जहां श्रीनाथ जी का मंदिर स्थित है। और जब सोलह में औरंगजेब ने मंदिरों को तोड़ने का फरमान जारी किया, तब वृंदावन से राज सिंह के समय श्रीनाथ जी की मूर्ति नाथद्वारा में लाकर के स्थापित की गई थी। वही श्रीनाथ जी स्थित है। फिर उसके बाद में रेलमगरा स्थित है। रेलमगरा के बाद में बीसलपुर जो कस्बा है, वो इसी नदी के किनारे स्थित है और टोंक इसी नदी के किनारे स्थित है। इस प्रकार ये इस नदी के किनारे स्थित है, जो महत्वपूर्ण शहर है। इसके बाद में इस नदी के किनारे के जो बाएँ तरफ़ से और दाएँ तरफ़ से खूब सारी सहायक नदियाँ आकर के मिलती है। बाएँ तरफ़ से दो आकर के मिलती है, वो है कोठारी नदी, फिर है खारी नदी, फिर है डाई नदी, डाई के बाद में मानसी नदी, बांडी नदी, मोरेल नदी, ढील नदी। इस प्रकार बाएँ किनारे से आकर के मिलती है। दाएँ किनारे से जो आकर के मिलती है उसमें आयड़ नदी, चंद्रभागा नदी। चंद्रभागा नदी एक हमने हाड़ौती के पठार पर और पड़ी थी, तो चंद्रभागा नदी बाएँ किनारे से, चंद्रभागा नदी, आयड़ नदी और मेनाल नदी, इस प्रकार ये दाएँ किनारे से आकर के मिलती है और फिर ये चंबल में मिल जाती है। तो इस प्रकार इसके दाएँ किनारे से जो नदी आकर के मिलती है आयड़ नदी। आयड़ नदी उदयपुर के सबसे ऊपरी भाग में, उत्तरी भाग में स्थित है। उपखंड है गोगुंदा। गोगुंदा की पहाड़ियों से निकलती है। गोगुंदा की पहाड़ियों से निकल करके ये उदयपुर में बहती है। कुल इसकी लंबाई 190 किलोमीटर है। देखो ये गोगुंदा की पहाड़ी से निकलती है और जब गोगुंदा की पहाड़ी से निकल करके ये बींगोद भीलवाड़ा तक आती है तो इसकी कुल लंबाई 190 किलोमीटर होती है। ये उदयपुर शहर के पास में स्थित है उदय सागर झील। उदय सागर झील में गिरने से पहले इसे आयड़ नदी कहते हैं और उदय सागर झील से बिंगोद तक इसे बेड़च नदी कहते हैं। उदय सागर झील वही झील है जो आयड़ नदी बनाती है। उदय सागर झील के किनारे महाराणा प्रताप एवं मान सिंह की संधि हुई थी हल्दी घाटी युद्ध से पहले। और मान सिंह अपन पढ़ते हैं कि मान सिंह समझौता कराने के लिए आया था, तो इस प्रकार कहते हैं कि उन्होंने पगड़ी बदल भाई बनाया था महाराणा प्रताप को। लेकिन जब भोज दिया उदय सागर झील के किनारे महाराणा प्रताप ने, तब खुद ने आकर के उन्होंने अपने बेटे अमर सिंह को भेजा। और अमर सिंह जब आया तो मान सिंह ने इसे अपना अपमान समझा और उसने कहा कि महाराणा प्रताप कहाँ है? तो उन्होंने कहा कि प्रताप के सिर दर्द हो रहा है। तो मान सिंह बिदक गया और बिदक करके खड़ा होकर के अमर सिंह को बोला कि मैं जल्दी ही प्रताप का सिर ठीक करने वापस लौटूँगा। यानी उसका इरादा यह था कि मैं युद्ध करने के लिए जल्दी लौटूँगा और उसे गुलाम बना करके जाऊँगा। लेकिन अमर सिंह ने उसे तुरंत जवाब दिया कि जा जा और तेरे फूफा अकबर को भी साथ में लेकर के आना, क्योंकि अकबर ने कछवाई रानी से जो इनकी बुआ जी होती थी उनसे शादी की थी। इस प्रकार हरखा बाई से शादी करने के कारण ये इनका अकबर फूफा लगता था, तो इस प्रकार उन्होंने उलाना दिया। तो वही उदय सागर झील है। उदय सागर झील के बाद में ये बेड़च नदी कहलाती है। इस पर उदय सागर बांध स्थित है बेड़च नदी पर। और बेड़च नदी पर आगे जब जाते हैं तब जहां ये बुंगोद में मिलती है, उससे पहले दाएं किनारे से खूब सारी नदियां आकर के इस आहड़ नदी में मिलती है। उसमें एक नदी है औराई नदी, गंभीरी नदी, गुजरी नदी, वागन नदी, वागली नदी, मेनाल नदी। मेनाल, बेड़च और बनास इनका संगम होता है बिगोद के पास में। बिगोद बिगोद है वो भीलवाड़ा में पड़ता है। भीलवाड़ा के बिगोद में बनास, बेड़च और मेनाल का संगम होता है। अब देखो गंभीरी नदी है, ये एमपी की जावद की पहाड़ियों से निकलती है। गंभीरी नदी, गंभीरी नदी एमपी की जावद की पहाड़ियों से निकल करके बेड़च में आकर के जहां मिलती है चित्तौड़ में मिलती है। और चित्तौड़गढ़ का किला इन बेड़च और गंभीरी नदियों के संगम पर स्थित है। और ये पूछा गया क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी नदी जो है वो एमपी से निकलती है। तो हमें ध्यान रखना है कि गंभीरी नदी इन सहायक नदियों में एमपी से निकलती है और जावद की पहाड़ियों से निकलती है। इस गंभीरी नदी पर गंभीरी बांध स्थित है जो चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। गंभीरी नदी पर गंभीरी बांध है, चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। बेड़च नदी पर एक उदय सागर बांध है। उदय सागर के बाद में बेड़च नदी पर एक बांध आता है अप्पावास के पास में घोसुंडा बांध, जो चित्तौड़गढ़ जिले में रंगाई सफाई उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, वो है घोसुंडा बांध जो बेड़च नदी पर स्थित है। और गंभीरी नदी पर गंभीरी बांध है, वो चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर चित्तौड़ का किला स्थित है। ये मेसा के पठार के दोनों ओर से गिरती है। मेसा का पठार छह सौ सोलह मीटर जहां चित्तौड़गढ़ का किला स्थित है। इस प्रकार ये चित्तौड़गढ़ के किले को एक विशेष भौगोलिक आकार देती है गंभीरी नदी और बेड़च नदी। इस प्रकार उदय सागर बांध इसी नदी के किनारे है। फिर अप्पावास जहां घोसुंडा बांध स्थित है चित्तौड़गढ़ का और रंगाई सफाई उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, वो भी इसी बेड़च नदी पर है। तो औराई नदी, गंभीरी नदी, गुजरी नदी, वागन वागन नदी, वागली नदी और औराज नदी, ये बेड़च की सहायक नदी बनती है। बेड़च, मेनाल और बनास इनका संगम बिगोद भीलवाड़ा में होता है।
मेनाल नदी पर मेनाल वाटरफॉल्स स्थित है, मेनाल, और मेनाल एक पर्यटक स्थल भी है। मेनाल भीलवाड़ा से निकल करके बीगोद के पास में बेड़च से मिलती है। अब देखो कोठारी नदी है जो दिवेर से निकलती है, दिवेर है वो राजसमंद की एक उपखंड है, तहसील भी है। तो इस प्रकार दिवेर से निकलती है और दिवेर मेवाड़ का मैराथन कहलाता है। पंद्रह के युद्ध में महाराणा प्रताप बुरी तरह हार गए थे। हालाँकि हारना नहीं कह सकते क्योंकि उन्होंने पलायन किया था और वो अकबर के हाथ में नहीं आए गए, लेकिन वो बुरी तरह निराश हो गए थे। जब वो निराश हो गए तब कहते हैं कि उनके पास में कोई ऐसा कोई सहारा या ऐसा कोई चारा नहीं था और उसके बाद में उन्हें भामाशाह मिलते हैं और भामाशाह चूलिया जलप्रपात के पास में मिलते हैं। तो चूलिया गाँव में मिलते हैं और वो खूब सारा धन देते हैं, वो नई सेना बनाते हैं और कहते हैं कि दिवेर अकबर का सबसे महत्वपूर्ण थाना था जो अजमेर की तरफ़ से राजसमंद में प्रवेश करने के लिए वहाँ अपने चाचा सुल्ताना को उन्होंने रखा था दिवेर के थाने पर। दिवेर के थाने पे अपने चाचा को रखा। कहते हैं कि अमर सिंह ने रात के समय एकदम धावा बोला दिवेर के उस थाने पर और बड़ा भारी जो कहते हैं कि उनके पास में भाला था और अमर सिंह ने जो ही भाला रात के अफरा तफरी में दिवेर पर आक्रमण किया तो वहाँ अफरा तफरी मच गई। उस अफरा तफरी का एक कारण था कि अमर सिंह ने ज़ोर से भाला है वो अकबर के चाचा पर फेंका। अकबर के चाचा है वो घोड़ी पर सवार थे। कहते हैं कि भाला अकबर के चाचा के सुल्ताने के लगा और उसके पार हो गया, अकबर के चाचा के पार हो गया और घोड़े से पार होकर के जो भाला है वो ज़मीन में जाके टिका। तो कहते हैं कि भाले के अंदर पिरो दिए गए थे। घोड़ा, अश्व और अकबर का चाचा दोनों चिल्ला रहे थे, भाड़ा भाला है वो आर पार हो गए थे। तो उस ताबूत को देख करके पूरी सेना भाग गई और पंद्रह के अंदर, पंद्रह के बाद पंद्रह में सबसे बड़ी जीत हुई थी दिवेर की युद्ध। और ये महाराणा प्रताप की जीत के कारण इसे मेवाड़ का मैराथन कहते हैं। कभी मैराथन यूरोप के अंदर एक स्थान जहाँ इस प्रकार के तुर्कों के मध्य जो युद्ध हुआ यूनानियों के मध्य, उसे मैराथन कहते हैं। तो इससे कर्नल जेम्स टोड ने मेवाड़ का मैराथन कहा है। उस दिवेर से निकल करके कोठारी नदी है, वो राजसमंद से निकल करके भीलवाड़ा के पास में एक स्थान है, गाँव है जहाँ नंदराय, नंदराय के पास आकर के चंबल नदी में मिल जाती है। चंबल नदी में मिल जाती है। कोठारी नदी पर जो सभ्यता स्थल है वो स्थित है बागोर सभ्यता। बागोर सभ्यता इसी कोठारी नदी पर स्थित है भीलवाड़ा के अंदर। इसी कोठारी नदी के किनारे मेजा बाँध स्थित है जो भीलवाड़ा का भीलवाड़ा की जीवन रेखा कहलाता है और उसके चारों ओर ग्रीन माउंट स्थापित किया गया एक पर्यटन स्थल के रूप में मेजा बाँध। मेजा बाँध और बागोर की सभ्यता इसी कोठारी नदी पर है। इसी प्रकार आहड़ सभ्यता इस बेड़च नदी के किनारे है। आहड़ सभ्यता आहड़ सभ्यता, गिलुंड सभ्यता वैसे बनास नदी पर कही जाती है और ये सारी सभ्यता आहड़ संस्कृति का हिस्सा है। इसी बेड़च नदी पे आगे नगरी सभ्यता है, जिसकी राजधानी मध्यमिका थी और नगरी सिवी जनपद कहलाता था, सिवी जनपद की राजधानी थी। तो इसी प्रकार इसी नदी के किनारे आहड़ सभ्यता, जिससे आहड़ सभ्यता के नाम पे ये आयड़ थी, फिर नगरी सभ्यता और बालाथल सभ्यता उदयपुर, आहड़ सभ्यता, बालाथल सभ्यता और नगरी सभ्यता ये बेड़च नदी पर थी। कोठारी नदी पर बागोर सभ्यता, बनास नदी पर गिलुंड सभ्यता राजसमंद में। तो इस प्रकार कोठारी नदी पर बागोर सभ्यता, राजसमंद में गिलुंड सभ्यता, बनास में गिलुंड है। और इस प्रकार आयड़ बेड़च नदी पर है आहड़ सभ्यता, बालाथल सभ्यता और नगरी सभ्यता। अब अगली नदी है हमारी खारी नदी। खारी नदी राजसमंद के बिजराल की पहाड़ियों से निकलती है। बिजराल की पहाड़ियों से निकल करके ये राजसमंद होते हुए, अजमेर होते हुए, भीलवाड़ा होते हुए टोंक में, ये राजमहल टोंक में, राजमहल टोंक में जहां टोडा राय सिंह स्थल है, वहां राजमहल टोंक के अंदर बीसलपुर बांध में आकर के खारी नदी, डाई नदी और बनास का संगम होता है। इस प्रकार बीगोद में पहला इसका त्रिवेणी संगम बनता है, वो है बनास, बेड़च और मेनाल। और दूसरा जो त्रिवेणी संगम बनता है वो डाई नदी, खारी नदी और बनास नदी, इन तीनों का संगम होता है। इस प्रकार डाई, खारी और बनास, ये दूसरा त्रिवेणी संगम होता है। देखो खारी नदी है ना, खारी नदी जहां से निकलती है राजसमंद से और बिजराल की पहाड़ियों से निकलती है। बिजराल की पहाड़ियों से निकलने के बाद खारी नदी में जो बाएं किनारे से मिलती है वो नेखड़ा इसकी सहायक नदी है। फिर है एक बारह नदी इसकी सहायक नदी है खारी नदी की। और जो दाएं किनारे से मिलती है उसमें सबसे महत्वपूर्ण नदी है मानसी नदी। मानसी नदी, मानसी नदी के किनारे भीलवाड़ा के अंदर है अडवान बांध स्थित है। अडवान बांध का पूछा जाता है, ये मानसी नदी के किनारे अडवान बांध है, ये भीलवाड़ा में। और मानसी नदी है वो करणपुरा भीलवाड़ा से ही निकलती है और छोटे रूप में निकलती है। इस प्रकार अडवान बांध इसी मानसी नदी के किनारे है।
खारी नदी जब आगे बढ़ती है तो खारी नदी के किनारे भीलवाड़ा के अंदर आसींद कस्बा स्थित है और आसींद बाँध है इसी खारी नदी पर। आसींद कस्बे के पास में आसींद बाँध है और आसींद में गुर्जरों का तीर्थ स्थल भी है। जब ये थोड़ी और आगे बढ़ती है तो 17 जुलाई 1734 को जो हुरड़ा सम्मेलन हुआ 1527 में राणा सांगा के खानवा युद्ध के बाद में सबसे बड़ा जो संगम हुआ राजपूतों का और पाती परवन भेजे गए राजपूतों को एक झंडे के नीचे लाने के लिए, वो महाराणा जगत सिंह के समय की बात है और जयपुर के महाराजा जय सिंह ने पहल की थी। 17 जुलाई 1734 को इसी खारी नदी के किनारे हुरड़ा सम्मेलन आयोजित हुआ था। लेकिन कहते हैं कि जय सिंह जो जयपुर के कस्बा राजा थे, उनकी हठधर्मिता के कारण ये सफल नहीं हुआ। भीलवाड़ा के अंदर ही इसी खारी नदी पर गुलाबपुरा स्थित है, जहाँ गुलाबपुरा सहकारी कताई मिल है, कॉटन की सहकारी कताई मिल है, इसी खारी नदी के किनारे। इसी खारी नदी के किनारे अजमेर के अंदर नारायण सागर बाँध है, जो अजमेर की जीवन रेखा कहलाता है। और आसींद में जो बाँध है वो खारी बाँध है। खारी बाँध आसींद में स्थित है, नारायण सागर बाँध है वो अजमेर में, उसे अजमेर की जीवन रेखा कहा जाता है और वो इसी प्रकार इसी के किनारे स्थित है। खारी नदी की लंबाई 80 किलोमीटर टोटल। इस प्रकार खारी नदी है वो डाई, खारी और बनास तीनों का संगम है, वो राजमहल में होता है और ये त्रिवेणी संगम कहलाता है। डाई नदी है जो नसीराबाद, जो कभी राजस्थान में 28 मई अठारह की प्रथम क्रांति जो फूटी थी वो नसीराबाद से फूटी थी। तो इसी प्रकार जो क्रांति का प्रस्फुटन नसीराबाद से हुआ, वहाँ से डाई नदी निकलती है और अजमेर होते हुए टोंक के अंदर ये राजमहल के पास में बीसलपुर बाँध में मिल जाती है। बीसलपुर बाँध राजस्थान की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना है और ये एडीबी जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है उसकी सहायता से स्थापित की गई। एशियन डेवलपमेंट बैंक है वो मनीला में स्थित है और मनीला फिलीपींस की राजधानी है। पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी एशिया के अंदर विश्व का एकमात्र देश है जहाँ ईसाई जनसंख्या मुस्लिमों के साथ में रहती है। ईसाई केवल फिलीपींस स्थित है। दक्षिणी और दक्षिण पूर्व एशिया में ईसाइयों का जमावड़ा फिलीपींस में, तो वहाँ मनीला एडीबी है, उनकी सहायता से राजस्थान गवर्नमेंट ने राजस्थान की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना स्थापित की गई, जहाँ से जयपुर, अजमेर, टोंक और अजमेर और नागौर तक पेयजल की आपूर्ति की जाती है।
आगे बढ़ते हैं, एक नदी है मानसी। मानसी की सहायक नदी है वो सहोदरा। सहोदरा पे टोरडी सागर बाँध स्थित है और टोरडी सागर बाँध है वो टोंक में स्थित है। टोरडी सागर ऐसा बाँध है जिसके गेट खोल देने से एक बूंद भी पानी बचता नहीं है, वो है टोरडी सागर बाँध। मानसी नदी सिलोरा किशनगढ़ से निकलती है और सिलोरा किशनगढ़ अजमेर में स्थित है। ये किशनगढ़ का सिलोरा जो है वो सबसे बड़ा औद्योगिक क्षेत्र है और खूब बार पूछा गया क्वेश्चन है कि सिलोरा औद्योगिक स्थल स्थित है तो वो किशनगढ़ में स्थित है। वहाँ से मानसी नदी निकलती है अजमेर से और टोंक में जहाँ आकर के मिलती है वो देवधाम जोधपुरिया, गुर्जरों का एक तीर्थ स्थल है देवधाम जोधपुरिया। वहाँ ये मानसी, बांडी और बनास एक तीसरा त्रिवेणी संगम बनाते हैं बनास पर। इस प्रकार बांडी, मानसी और बनास तीसरा त्रिवेणी संगम है वो देवधाम जोधपुरिया टोंक में बनाती है। टोंक में ये नदी सर्पिलाकार चलती है और धीरे धीरे चलती है और पूरे टोंक को दो भागों में बांट देती है और जल की अच्छी व्यवस्था कर देती है। इसलिए टोंक जयपुर के आसपास के क्षेत्रों में नलकूपों से, कुओं से सर्वाधिक सिंचाई होने का कारण यह है। फिर मोरेल चैनपुरा की पहाड़ियों से निकलती है जयपुर के बस्सी के पास में। चैनपुरा की पहाड़ियों से निकल करके मोरेल जयपुर, दौसा और सवाई माधोपुर के खंडार तहसील में आकर के बनास से मिल जाती है मोरेल नदी। मोरेल नदी की एक सहायक नदी है ढूंढ, और ढूंढ नदी है जहाँ से निकलती है वो है जयपुर से, और जयपुर के मध्य से निकलती है ढूंढ नदी। और धीगपुर अचरोल के पास में ढूंढ नदी पर कानोताबांध है, जो जयपुर का, राजस्थान का सबसे बड़ा मछली उत्पादन करने वाला बाँध है कानोताबांध। वो मोरेल की सहायक नदी ढूंढ नदी पर स्थित है। ढूंढ नदी अचरोल से निकलती है धींगपुर से। इस प्रकार इस ढूंढ नदी की एक सहायक नदी है अमानिसा नाला, और अमानिसा जो नाला है वो रिवर फ्रंट के रूप में प्रसिद्ध है। अमानिसा नाला कभी सरस्वती नदी का भाग था, जिसे वर्तमान में द्रव्यवती नदी कहा जाता है। इसे द्रव्यवती रिवर फ्रंट के रूप में साढ़े सैंतालीस किलोमीटर जो ये पूरे जयपुर में बहती है, इनमें से 12 किलोमीटर ये द्रव्यवती रिवर फ्रंट है वो वर्तमान में बन रहा है। इस प्रकार राजस्थान में चंबल रिवर फ्रंट है जो 19 किलोमीटर लंबा और ये हडसन नदी के बाद में सबसे लंबा चंबल रिवर फ्रंट है, जो कोटा बैराज से नयापुरा के मध्य स्थापित किया जाएगा चंबल पर। और राजस्थान का दूसरा रिवर फ्रंट है वो द्रव्यवती नदी पर है, और वो द्रव्यवती नदी ढूंढ की सहायक नदी है, जैसे अमानिसा नाला कहा जाता है। अमानिसा नाला का दूसरा नाम जो है वो द्रव्यवती नदी दे दिया गया। इस मोरेल की एक सहायक नदी है कालीसील, जो कलोरी से निकलती है और सवाई माधोपुर में आकर के बनास में मिल जाती है। इस प्रकार कालीसील नदी के किनारे केला देवी का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है और केला देवी वो जहाँ लंगूरिया नृत्य किया जाता है कि केला देवी के मंदिर में छिटमन खेले रे लंगूरिया, वो है कालीसील का मन, कालीसील नदी जिसके किनारे केला देवी का मंदिर स्थित है। यादवों की कुल देवी कहलाती है के, केला देवी। इस प्रकार मोरेल जयपुर, दौसा और सवाई माधोपुर तक आती है और ये दौसा और सवाई माधोपुर की सीमा पर मोरेल बाँध बनाया गया है। और मोरेल बाँध बड़ा ही प्रसिद्ध बाँध है क्योंकि मोरेल बाँध के अंदर बाँध बना है वो दौसा और जो सवाई माधोपुर की सीमा पर बना है और जो कैचमेंट एरिया वो दौसा में पड़ता है। इस प्रकार ये जय दौसा और सवाई माधोपुर के लिए इंपॉर्टेंट है। उसी बाँध के पेटे में जब पानी सूख जाता है तो बजेड़ा नामक पान की खेती की जाती है। बेजड़ होता है ना, उसमें तो जो ज्वार, बाजरा और चना इनकी खेती की जाती है खड़ीनों में, जैसलमेर में, वो होता है बेजड़। और बजेड़ा पान की खेती होती है जो सवाई माधोपुर में मोरेल नदी पान की खेती के लिए जानी जाती है। जैसे बाणगंगा नदी खजूर की खेती के लिए जानी जाती है, ऐसे ही मोरेल नदी पान की खेती के लिए जानी जाती है। बाणगंगा नदी जो बैराट की पहाड़ियों से निकलती है वो खजूर की खेती के लिए जानी जाती है। मोरेल नदी पान की खेती के लिए जानी जाती है। घगर नदी चावल की खेती के लिए जानी जाती है। चंबल नदी मसाले की खेती के लिए जानी जाती है और गन्ने की खेती के लिए जानी जाती है। इस प्रकार ये नदियों का अलग अलग जो है उनका क्षेत्र पड़ता है। बनास नदी एक ऐसी नदी है जिसके अंदर भूरी मिट्टी पाई जाती है और ये क्वेश्चन पूछा गया, बनास बेसिन के अंदर भूरी मिट्टी, भूरी रेतीली मिट्टी का प्रकार पाया जाता है। विशेषकर भूरी मिट्टी का पूछा गया क्वेश्चन है। ढील बावली गाँव टोंक से निकलती है और खंडार तहसील में आकर के बनास से मिल जाती है। इस प्रकार इनके बनास में ये नदियाँ मिलती है। बनास पर जो बाँध बनाए गए हैं वो राजसमंद के अंदर बाघेरी का नाका बाँध है। राजसमंद में बाघेरी का नाका एक गाँव है, वहाँ है। और राजसमंद के अंदर ही एक नजसमंद बाँध है, राजसमंद के अंदर ही। और चित्तौड़गढ़ ज़िले में अच्छा नंद समंद है, वो राजसमंद का, राजसमंद की जीवन रेखा कहलाती है। और चित्तौड़गढ़ में मातृकुंडिया बाँध है, जिसे राजस्थान का हरिद्वार कहते हैं, वो इसी बनास नदी के, नदी पर बना बाँध है। फिर बीसलपुर बाँध बड़ा इंपॉर्टेंट बाँध है, जो राजस्थान की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना है। एक बाँध सवाई माधोपुर में इसरदा बाँध बन रहा है, जो बड़ा विवादित रहा है और बजट जब पारित हुआ वहाँ से लगा करके आज तक इसरदा बाँध को लेकर के विवाद चल रहा है। तो इसरदा बाँध है वो सवाई माधोपुर में बन रहा है। इस प्रकार इन पे जो बाँध है वो बागेरी का नाका बाँध, नंद संबंध राजसमंद में, नंद संबंध जीवन रेखा कहलाती है राजसमंद की, मातरकुंडिया चित्तौड़गढ़ में, बीसलपुर बाँध और इसरदा बाँध। इस प्रकार हमारी ये बनास नदी है, खूब सारे पूछे हुए क्वेश्चन पे आधारित है और इस प्रकार तोता मैना की तरह रटना नहीं है और समझ में नहीं आए वहाँ आप मैप का स्क्रीनशॉट लेकर के अपने मोबाइल में रखिए और बिल्कुल मैप के साथ में आपको एटलस लेकर के, मानचित्र लेकर के, कॉपी पेन लेकर के बनाते हुए पढ़ना है। चंबल की कुल लंबाई जो वाटर रिसोर्सेस आंकड़े 2017 से पहले इसके 480 किलोमीटर मानी गई है, लेकिन वर्तमान में इसकी लंबाई 512 किलोमीटर है। वाटर रिसोर्सेज आंकड़े उनके अनुसार इसकी लंबाई टोटल है 512 किलोमीटर कही जाती है। इस प्रकार बनास की अभी वर्तमान लंबाई है वो 512 किलोमीटर है। आहड़ नदी की कुल लंबाई है वो 190 किलोमीटर है। इसी प्रकार कोठारी नदी की कुल लंबाई 145 किलोमीटर है। खारी नदी की कुल लंबाई 80 किलोमीटर है। बनास नदी पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। बहाव की दृष्टि से राजस्थान में बहने वाली, पूर्णतः बहाव की दृष्टि से राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। राजस्थान की सबसे लंबी नदी चंबल, लेकिन वो मध्य प्रदेश से निकलती है। लेकिन राजस्थान से निकल करके खमनोर की पहाड़ियों से और रामेश्वरम में जाकर के ये जो दड़ंगा लगाती है वहाँ तक ये 512 किलोमीटर है और ये राजस्थान की सबसे लंबी नदियों में से एक है, जो पूर्णतः बहाव की दृष्टि से राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। ये अपना कैचमेंट एरिया जलग्रहण क्षेत्र बहुत लंबे क्षेत्र में बनाती है, इसलिए जलग्रहण क्षेत्र सैंतालीस हजार साठ वर्ग किलोमीटर एरिया सबसे बड़ा जलग्रहण क्षेत्र राजस्थान में चंबल नदी का कहा जाता है। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद। शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन की घंटी बजाइए और हमारे ज्ञान उपयोगी।